सो गाइज आपके सामने ये मेरी एक साइट है जैसे कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है और इसका अप्रूवल स्टेटस आप देख सकते हैं यहाँ पर रेडी है। और अगर मैं होम पे जाता हूँ तो होम पे भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये अर्निंग यहाँ पर बनी हुई आपको नजर आ रही होगी। और ये मेरा एडेक्स का अकाउंट है एंड जैसा कि आपको ऑलरेडी पता ही होगा एडेक्स पर अप्रूवल तब मिलता है जब आपके Adsense पर ऑलरेडी अप्रूवल मिला हुआ होता है। मेरे Adsense पर ऑलरेडी अप्रूवल मिला ही हुआ है एंड यहाँ पर मैं एडेक्स आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं Adsense अपना यहाँ पर आपको शो नहीं करना चाहता हूं। सो आपको किस तरीके से अपने Adsense पर अप्रूवल मिलेगा सारी डिटेल आज की इस वीडियो के अंदर आपको मैं देने वाला हूं। सो हेलो गाइस, आप देख रहे हैं boxput, मेरा नाम है Rahul. Google AdSense approval in 25 days, how to approve website for AdSense. आपको 25 डेज के अंदर किस तरीके से Adsense का अप्रूवल मिल सकता है आज की इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है। पांच सिंपल स्टेप्स में मैं आपको आज इस वीडियो को कंप्लीट करने वाला हूं। तो ये पांचों स्टेप आपको फॉलो करने होंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको स्टेप फर्स्ट पर लेकर चलता हूं। जैसा कि आपको यहां पर नजर आएगा Google AdSense approval in 25 days. अब स्टेप फर्स्ट जैसा कि आपको यहां पे नजर आ रहा होगा, buy domain and hosting, download WordPress and setup a website. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक डोमेन लेना होगा एंड एक होस्टिंग आपको बाय करनी होगी, उस पर आपको वर्डप्रेस इंस्टॉल करना होगा। अब डोमेन एंड होस्टिंग आपको कहां से बाय करनी है ये भी मैं आपको एक क्लू दे देता हूं। आपको यहां से काफी अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप इस वाले प्लेटफॉर्म से डोमेन एंड होस्टिंग बाय करते हैं। उस केस में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा मैं, आप मेरे लिंक से जाएंगे तो आपको डिस्काउंट डेफिनेटली मिल जाएगा एंड उसके थ्रू आप डोमेन एंड होस्टिंग बाय कर सकते हैं। बाकी मैं आपको डोमेन एंड होस्टिंग का प्राइस इस प्लेटफॉर्म पर दिखा देता हूं। सो ये प्लेटफॉर्म है जहां से आप domain and hosting easily buy कर सकते हैं। अगर आप वेब होस्टिंग की बात की जाए तो आप वेब होस्टिंग पर चले जाना एंड आपको यहाँ पर नीचे आना है। अब वेब होस्टिंग आपको ब्रॉन्ज, सिल्वर एंड गोल्ड के तीन पार्ट में यहाँ पर मिलती है। आपको इसमें जो रिकमेंडेड है सिल्वर वाला, आप इस वाले होस्टिंग को अगर बाय करते हैं तो आपको यहाँ से ज्यादा अच्छा बेनिफिट हो जाएगा और आपको Adsense approval मिलने में भी इजी हो जाएगा। और अगर आपके पास ज्यादा इन्वेस्टमेंट है तो आप गोल्ड वाला भी ले सकते हैं। इन केस अगर आप स्टार्टर वाला लेंगे यानी कि यहाँ पर ब्रॉन्ज वाला लेंगे तो आपके यहाँ पर पैसे तो कम लगेंगे बट आप यहाँ पर सिर्फ एक ही वेबसाइट बना पाएंगे। यहाँ पर आपको सेकंड वाले में 100 वेबसाइट और थर्ड वाले में आपको यहाँ से अनलिमिटेड वेबसाइट्स आप बना सकते हैं। बाकी आपको नीचे फीचर्स मिल जाएंगे। जितना अच्छा आप प्लान लेंगे, जितना अच्छा आप इन्वेस्ट करेंगे, उतने अच्छे आपको यहाँ पर फीचर्स मिल जाएंगे। मैंने अपना डोमेन एंड होस्टिंग यहीं से लिया हुआ है, सो आप भी यहाँ से जाकर डोमेन एंड होस्टिंग बाय कर सकते हैं। एंड एक इंपॉर्टेंट चीज, अगर आप यहाँ से होस्टिंग लेते हैं तो आपको डोमेन यहाँ से फ्री भी मिलने के चांसेस हैं। अगर आप मेरे लिंक से आएंगे तो आपको यहाँ पे डोमेन भी फ्री में मिल जाएगा। सो आपको यहाँ पर सबसे पहले डोमेन एंड होस्टिंग लेना है एंड उसके बाद आपको सी पैनल कनेक्ट करना होगा। मैं यहाँ पर अपना सी पैनल आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। मैं लॉगिन पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर ये वाला मेरा सी पैनल है। वेब होस्टिंग आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर वेब होस्टिंग ली हुई है। मैंने गोल्ड प्लान लिया हुआ है, जैसा कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। इसमें मैंने 180 डॉलर दिए थे एक साल के लिए और इसमें मेरे को डोमेन यहाँ पर बिल्कुल फ्री मिला है, जैसा कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। इसके बाद आपको इसके सी पैनल पर जाना होगा। सी पैनल पर जाना बहुत ईजी है। आपको यहाँ पर log in to C panel, control panel का ये वाला ऑप्शन मिलेगा। होस्टिंग के साइड में ही आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे सो आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे सी पैनल के ऊपर एंड सी पैनल आपको इस तरीके से नजर आएगा। एंड इस सी पैनल पर आने के बाद अगर आपका डायरेक्टली नहीं आता है तो लॉगिन आईडी एंड पासवर्ड मांगेगा, जो आपने क्रिएट किया होगा उससे आप यहाँ पर लॉगिन कर लेना। इसके बाद आपको यहाँ पर डब्ल्यूपी टूल किट का ये वाला बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप इस वाले प्लेटफॉर्म पर पहुंच जाएंगे। इंस्टॉल वर्डप्रेस का आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ से वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना है और आपका जैसे ही वर्डप्रेस इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद आपको अपने वर्डप्रेस पर लॉगिन करना होगा। सो मैं अब आपको अपने वर्डप्रेस पर डायरेक्टली लेकर चलता हूं और दिखाता हूं मैंने यहाँ पर किस तरीके से अपना वर्डप्रेस इंस्टॉल किया हुआ है और मैंने किस तरीके से कस्टमाइज किया हुआ है। तो फर्स्ट स्टेप आपका यही होने वाला है, आपको कंप्लीट डोमेन होस्टिंग बाय करके वर्डप्रेस को इंस्टॉल कर लेना है और इस वाले पैनल पर आ जाना है, इंटरफेस पर आ जाना है। इस पर जैसे ही आप आ जाएंगे फिर आप चलते हैं इस पर आपको क्या-क्या काम करना है Adsense के अप्रूवल के लिए, क्योंकि सबसे पहले Adsense approval के लिए आपकी वेबसाइट होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वेबसाइट के लिए आपने यहाँ पर वर्डप्रेस इंस्टॉल कर लिया, आपने डोमेन होस्टिंग बाय कर लिया। अब चलते हैं हम स्टेप सेकंड के ऊपर। तो स्टेप सेकंड आपके सामने है इंस्टॉल जनरेट प्रेस थीम। आपको जनरेट प्रेस की थीम यहाँ पर इंस्टॉल करनी है। वो किस तरीके से आप करेंगे तो आपको सबसे पहले आ जाना है अपने पैनल के ऊपर, वर्डप्रेस पैनल के ऊपर। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको ये अपीयरेंस वाला ऑप्शन नजर आएगा। इस पर जाने के बाद आपको थीम वाला ऑप्शन नजर आएगा, आपको थीम वाले ऑप्शन पर जाना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर जनरेट प्रेस जैसा कि आपको नजर आ रहा है, यहाँ पर आपको सर्च करना होगा। इस सर्च वाले ऑप्शन पर आपको लिखना होगा जनरेट प्रेस और आप जनरेट प्रेस जब लिख देंगे तो इस तरीके से ये वाली थीम आपको नजर आएगी। आपको यहाँ पे एक्टिवेट इंस्टॉल का ऑप्शन नजर आएगा, आप इंस्टॉल कर देना एंड then activate कर देना। मैंने यहाँ से ऑलरेडी किया हुआ है जैसा कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा। तो स्टेप सेकंड आपका यही होने वाला है, आपको इस थीम को यहाँ पर इंस्टॉल करना होगा। सो इंस्टॉल करके एक्टिव जब आप इसे कर दोगे तो आपकी जो वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से नजर आएगी जैसी मेरी वेबसाइट आपको ये वाली नजर आ रही है। सो ये हो गया हमारा स्टेप सेकंड। अब बात कर लेते हैं स्टेप थर्ड की। तो स्टेप थर्ड सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंस्टॉल रैंक मैथ प्लगइन। आपको रैंक मैथ प्लगइन यहाँ से इंस्टॉल करनी होगी। वो करने के लिए आपको आ जाना है प्लगइन वाले ऑप्शन के ऊपर ये प्लगइन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करके यहाँ पर प्लगइन आपको सर्च करनी है या ऐड न्यू प्लगइन का बटन नहीं मिलेगा, आपको ऐड न्यू प्लगइन पर क्लिक करना है। यहाँ पर सर्च करना है रैंक मैथ प्लगइन। आप यहाँ पर रैंक मैथ लिखकर सर्च कर देना तो ये प्लगइन आपकी यहाँ पर आ जाएगी, जैसे कि टॉप पर आपको ये प्लगइन मिल जाएगी। अब ये प्लगइन किस चीज में हेल्प करती है, ये प्लगइन आपकी वेबसाइट पर एसईओ करने में हेल्प करती है। जब भी आप कोई आर्टिकल या ब्लॉग पब्लिश करेंगे अपनी वेबसाइट के ऊपर तो ये आपको बताएगा कि आपकी ब्लॉग का क्या एसईओ स्कोर है। तो एसईओ स्कोर के हिसाब से ही आपको अपना कंटेंट पब्लिश करना है अपने वेबसाइट के ऊपर। तो आप इसे इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको लॉगिन कर लेना। एंड इसके साथ साथ आपको एक प्लगइन और इंस्टॉल करनी है, उस प्लगइन का नाम है साइट किट। आप साइट किट प्लगइन यहाँ पर लिख लेना और सर्च कर देना। जैसे ही आप इसको सर्च करेंगे तो ये वाली प्लगइन यहाँ पर आपको मिल जाएगी, साइट किट बाय गूगल। ये गूगल की प्लगइन है, आप इसको यहाँ से इंस्टॉल कर कर अपडेट कर देना। यहाँ पर मेरे को अपडेट नाउ का आ रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसको इंस्टॉल किया हुआ है। फिर अब यहाँ पर अपडेट नाउ का ऑप्शन आए तो आप यहाँ पर इसको अपडेट भी कर सकते हैं। जैसे ही आप इसे अपडेट करेंगे तो ये प्लगइन आपकी यहाँ से अपडेट हो जाएगी। अब ये प्लगइन किस चीज में हेल्प करेगी, तो ये प्लगइन भी आपको यहाँ से स्कोर दिखाएगी कि आपके वेबसाइट के ऊपर कितने लोग आ रहे हैं और क्या क्लिक्स आ रहे हैं आपके वेबसाइट के ऊपर, कितने कीवर्ड्स के साथ सर्च में आ रहा है आपका कंटेंट। तो वो कैसे देखेंगे, तो आपको यहाँ पर ये प्लगइन नजर आ जाएगी साइट किट वाली। तो आपको साइट किट वाले के डैशबोर्ड पर चले जाना है इस प्लगइन के। इस प्लगइन के डैशबोर्ड पर जाने के बाद आपको यहाँ पर क्या-क्या दिखाएगा, की metrics, traffic, content, speed, monetization. आपकी वेबसाइट का स्पीड भी इंपॉर्टेंट है, तो आप अगर आप स्पीड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से ये आपको दिखाएगा कि आपकी वेबसाइट का आपका कंटेंट का स्पीड कितना है। थोड़ा सा टाइम लेगा। Traffic की बात करें तो Traffic दिखाएगा यहाँ से। आप इस Traffic पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको Traffic दिखा देगा आपकी वेबसाइट पर कितना Traffic आ रहा है। की मैट्रिक्स की बात की जाए तो की मैट्रिक्स आपको यहाँ पर इस तरीके से दिखा देगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट मोनेटाइजेशन, क्योंकि जैसे ही आप वेबसाइट बना लोगे तो आपको मोनेटाइजेशन की जरूरत पड़ेगी AdSense approval के लिए। आप मोनेटाइजेशन कैसे करेंगे, तो मोनेटाइजेशन पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको Adsense आ जाएगा। आप डायरेक्टली यहाँ से अपना Adsense का सेटअप कर सकते हैं और यहाँ से अप्रूवल के लिए अपनी वेबसाइट को भेज सकते हैं इस वाली प्लगइन के थ्रू। तो ये हो गया हमारा स्टेप थर्ड। स्टेप थर्ड हो गया है ये हमारा। अब फोर्थ स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब फोर्थ स्टेप पर चलते हैं कि आपको फोर्थ स्टेप में क्या करना है। तो फोर्थ स्टेप में आपको यहाँ पर create important pages like privacy policy, about us, contact us, ये पेजेस आपको अपनी वेबसाइट के ऊपर बनाने होंगे। अगर आपने ये पेजेस नहीं बनाए तो आपको AdSense approval मिलने में थोड़ा मुश्किल होने वाला है। अब आपको प्राइवेसी पॉलिसी का पेज कैसा बनाना है, तो आपको गूगल पर आना है और यहाँ पर आपको लिखना है प्राइवेसी पॉलिसी। अब आपको प्राइवेसी पॉलिसी आप लिखकर यहाँ पर सर्च कर देना, फिर आपको यहाँ पर पेज लिख देना है और जनरेटर लिख देना है। जैसे ही आप ये लिखेंगे तो आपको बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स मिल जाएगी जो आपको प्राइवेसी पॉलिसी का पेज खुद से जनरेट करके देगी। उसमें आपको अपनी डिटेल सिर्फ ऐड ऑन करनी होगी, अपनी वेबसाइट, अपना नाम, अपना कॉन्टैक्ट नंबर, ये सारी डिटेल आपको ऐड करनी है। बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जो आपको फ्री में भी प्राइवेसी पॉलिसी का पेज बना के दे देगी। अब जैसे पेज बना के दे देगी तो आपको यहाँ से जस्ट कॉपी एंड पेस्ट करना है, आपको यहाँ से कंटेंट को कॉपी कर लेना है, फिर आपको पेजेस पर आ जाना है और यहाँ से ऐड न्यू पेज करके आपको प्राइवेसी पॉलिसी का, जैसे मैंने ये पेज बनाया हुआ है, यहाँ पर आकर आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। एडिट पर क्लिक कर लेना, एडिट पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपना प्राइवेसी पॉलिसी का पेज ऐड कर लेना। अब जैसे ही प्राइवेसी पॉलिसी का पेज बना लेंगे उसके बाद आपको कॉन्टेक्ट अस का पेज बनाना है। अब कॉन्टेक्ट अस का पेज का आपको डेमो भी गूगल पे मिल जाएगा, अदरवाइज आप खुद से भी बना सकते हैं। यहाँ पर हम लिख देंगे contact us, contact us page आप लिखकर यहाँ पर सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको डेमो मिल जाएगा कि आप किस तरीके से कॉन्टेक्ट अस का पेज बना सकते हैं। कॉन्टेक्ट अस का पेज बनाना बहुत सिंपल है, उसमें आपको अपना ईमेल आईडी डालना है, कॉन्टैक्ट नंबर डालना है, ये डिटेल डाल के आप अपना पेज क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर ऐड न्यू पेज कर लेना और आपका कॉन्टैक्ट अस का पेज भी यहाँ पर बन जाएगा। इसी तरीके से आप अबाउट अस का पेज भी क्रिएट कर सकते हैं। अबाउट अस का पेज क्रिएट करके आपको उसके अंदर अपने बारे में लिखना है कि आपकी वेबसाइट किस टॉपिक से रिलेटेड है। अब वो कंटेंट कैसे लिखना है वो मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा। आपको कंटेंट लिखने के लिए आप चैट जीपीटी की हेल्प ले सकते हैं, आपको और अच्छे खासे टूल मिल जाएंगे गूगल पे। आप गूगल जेमिनी का यूज कर सकते हैं जिससे आप कंटेंट लिख के अबाउट अस का पेज यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। सो ये हमारे चार स्टेप्स यहाँ पर कंप्लीट हो गए हैं। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है पांचवा स्टेप, जो आपको यहाँ पर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी के थ्रू आपको यहाँ पर अप्रूवल मिलेगा। इस स्टेप को आपको बहुत ध्यान से देखना है। अब आपको फिफ्थ स्टेप है write an human written article, publish five to ten article on daily basis. आपको ह्यूमन रिटन कंटेंट यहाँ पर लिखना है। अपने आर्टिकल आप जब बनाएंगे तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पर कंटेंट लिखना है और कंटेंट आपको किसी भी चैट जीपीटी से या किसी भी और टूल से आपको नहीं लिखना है। अगर आप उससे भी लिखेंगे तो भी चलेगा, बट आपको उसमें अपना टोन भी देना होगा, यानी कि अपनी नॉलेज के हिसाब से भी उसमें कंटेंट को एड ऑन सारी चीजें करनी होगी। अब सपोज फॉर एग्जांपल के लिए आप यहाँ से चैट जीपीटी सर्च कर लेते हैं। अब चैट जीपीटी पे आप एक आर्टिकल लिखवाते हैं Website Traffic से रिलेटेड और यहाँ पर ये आपको एक आर्टिकल लिख के देगा Website Traffic से रिलेटेड एक कंप्लीट आर्टिकल आपको यहाँ पर मिल जाएगा, चैट जीपीटी आपको दे देगा। फिर आपको इस कंटेंट के अंदर मॉडिफिकेशन करना होगा। अब मॉडिफिकेशन कैसे करेंगे, तो मॉडिफिकेशन करने के लिए आपको आ जाना है गूगल पर और गूगल पर आके आपको लिखना है Website Traffic. आप यहाँ पर Website Traffic लिखकर सर्च कर देना। जैसे ही आप Website Traffic लिखकर यहाँ पर सर्च करेंगे तो आपकी यहाँ पर कंटेंट इस तरीके से आपको यहाँ पर सजेशंस मिल जाएंगे। जो लोग यहाँ से पूछ रहे हैं इस कंटेंट के बारे में, एक तो ये मिल जाएगा आपको। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको पीपल सर्चेस का ये वाला बटन मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है, अपने उस आर्टिकल के अंदर इन पॉइंट्स को ऐड ऑन करना होगा। और सबसे इंपॉर्टेंट है, अगर आप इन पॉइंट्स को ऐड ऑन करेंगे तो आपकी वेबसाइट गूगल के रैंक पर आने के काफी अच्छे खासे आपके चांसेस हो जाएंगे। और अगर आपकी वेबसाइट गूगल पर रैंक पर आएगी तो आपकी वेबसाइट पर काफी अच्छा खासा ऑर्गेनिक ट्रैफिक आपको मिलेगा, जिसके थ्रू आपको AdSense approval में काफी इजी हो जाएगा। और आर्टिकल आपको किस तरीके से लिखना है, अपने आर्टिकल के अंदर आपको हेडलाइंस चेंजेस करने होंगे, आपको अपने आर्टिकल में अपने हिसाब से ह्यूमन टोन देना होगा। किसी भी एआई टूल का जब आप यूज करते हैं तो उसमें आपको काफी सारी कस्टमाइजेशन करना होगा, जैसे कि आपको कंटेंट को रीराइट भी करना होता है। क्विलबूट एक टॉप टूल है जिसके थ्रू भी आपको, जैसे कि आपने एक पैराग्राफ एआई से लिखवाया, आपको उस पैराग्राफ को यहाँ पे डाल के इसका पैराफ्रेसिंग करना होगा। इस पैराफ्रेसिंग को आपको जाकर अपनी वेबसाइट पर कंटेंट को डालना होगा एंड उसके थ्रू भी आप कंटेंट को कस्टमाइज कर सकते हैं। बाकी आपको कंटेंट किस तरीके से लिखना है, आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा गूगल के थ्रू, बहुत सारा कंटेंट आप यूट्यूब के थ्रू भी ले सकते हैं एंड उसको किस तरीके से चेंजेस करने हैं वो सब भी आप कर सकते हैं। एंड आपको total five to ten articles daily basis पर लिखने हैं, अपनी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश करने हैं 25 डेज तक। एंड 25 डेज जैसे ही कंप्लीट हो जाए एंड आपकी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक आना स्टार्ट हो जाए, जैसे ही ट्रैफिक आना भी स्टार्ट हो जाएगा एंड उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट एक चीज आपको और करनी है, आपको गूगल सर्च कंसोल इस पर अपना अकाउंट बनाना है एंड इसके साथ आपको अपनी वेबसाइट को कनेक्ट करना है। मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, स्टार्ट नाउ पर क्लिक करके वेबसाइट इसके साथ कनेक्ट करना बहुत ईजी है। आपको यहाँ पर एड प्रॉपर्टी का ऑप्शन मिलेगा, आपको एड प्रॉपर्टी पर जाना है एंड यहाँ पर आपको यूआरएल प्रेफरेंस ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट का लिंक डालना है और आप इसको कंटिन्यू कर देना। फिर ये आपको यहाँ से एक कोड दे देगा, उस कोड को आपको क्या करना है, कॉपी करना है। कॉपी करके आपको आ जाना है अपनी वेबसाइट के अंदर एंड इसके बाद आने के बाद आपको यहाँ पे अपीयरेंस में जाना है। अपीयरेंस के बाद थीम फाइल एडिटर पर चले जाना। इस पर आने के बाद आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है, थीम हेडर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको ये वाला हेड फाइंड करना है और आपको क्लोज हेड फाइंड करना है। सो ये क्लोज हेड आपके सामने है और ये ओपन हेड आपके सामने है। इसके बीच में कहीं पर भी आप उस कोड को पेस्ट कर देना। यहाँ पर एंटर करके इस तरीके से आपको एंटर करना है, यहाँ पर कोड को आपको पेस्ट करना है और फाइल को अपडेट कर देना है। सो जैसे ही आप इसको अपडेट कर देंगे आपकी वेबसाइट गूगल सर्च कंसोल के साथ कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पर जैसे ही आपकी फाइल कनेक्ट हो जाएगी आपकी वेबसाइट इस तरीके से शो होना स्टार्ट हो जाएगी। एंड फिर आपको डेली बेसिस पर यहाँ नोटिफिकेशन पर आप आ जाना एंड यहाँ पर आपको कोई भी इशू आएंगे, जैसे कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है सम पेजेस आपको फिक्स करने हैं, इंडेक्स नहीं हो रहा है पेजेस का, ये सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर ये शो करते रहेंगे। आपको इन पेजेस को डेली बेसिस पर यहाँ पर फिक्स करना होगा जो भी इशू आपके यहाँ पर आते हैं। अब इसमें आपको एक चीज मैं और बता दूं, पेजेस का ये ऑप्शन है, आपको पेजेस पर जाना है। अब इसमें आप देख सकते हैं नॉट इंडेक्स्ड आपको यहाँ पर 95 पेजेस नजर आ रहे हैं और इंडेक्स पेजेस आपको यहाँ पर 113 तेरह पेजेस नजर आ रहे हैं। तो आपको यहाँ पर रीजन भी देगा कि आपके जो पेज है वो इंडेक्स क्यों नहीं हुए। तो आपको इस पर क्लिक करना है। आपको यहाँ पर नीचे शो करेगा कि आपके पेजेस इंडेक्स क्यों नहीं हुए हैं और आप मैनुअली अगर पेज इंडेक्स करना चाहते हैं तो वो अप्लाई आप यहाँ पर कर सकते हैं। आप कैसे करेंगे? सो यूआरएल इंस्पेक्शन का ये वाला आपको बटन मिलेगा, आपको इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद आपको यहाँ पर यूआरएल डालना होगा। तो हम अपनी वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। जैसे कि ये वाली वेबसाइट हमने ओपन कर ली, इसमें ये वाला हमने ब्लॉग नया डाला है तो इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। ये ब्लॉग हमारा ओपन हो गया। तो इस लिंक को हम कॉपी कर लेते हैं। इस यूआरएल को हमको इंडेक्स करवाना है, तो इसको इंडेक्स कराने के लिए कॉपी कर लेना एंड यहाँ पर आके आपको इस यूआरएल को यहाँ पर पेस्ट करना होगा और आप इसको सर्च कर लेना। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपका यहाँ पर ये पेज दिखाएगा URL is not on Google, इस तरीके से आपको शो करेगा। बाकी इस यूआरएल के बारे में सारी डिटेल आपको यहाँ पे नीचे मिल जाएगी। फिर आप यहाँ से रिक्वेस्ट इंडेक्सिंग का ये वाला बटन है, आप यहाँ पर रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। जैसे ही आप इसको रिक्वेस्ट ऐड करेंगे तो फिर ये test if live URL can be indexed. अगर आपका यूआरएल लाइव है, जैसा कि मैंने ऑलरेडी लाइव किया हुआ है, तो ये इंडेक्स के लिए अप्लाई हो जाएगा। इंडेक्सिंग का मतलब होता है गूगल का सर्च कंसोलर आपकी वेबसाइट पर आएगा और आपके कंटेंट को रीड आउट करेगा एंड उसके थ्रू आपको गूगल पर रैंक देगा। और जितने ज्यादा आपके पेजेस इंडेक्स होंगे उतना ज्यादा आपके लिए यहाँ पर बेटर होगा, आपका कंटेंट गूगल पे शो होगा। तो मैंने यहाँ से रिक्वेस्ट कर दिया है। अब यहाँ पर आ जाएगा इंडेक्सिंग रिक्वेस्ट सबमिटेड। अब यहाँ पर ये विद इन 24 आवर्स के अंदर में आपका ये पेज इंडेक्स हो जाएगा और गूगल पर आपको ये लाइव दिखा देगा। इसी तरीके से आपको जो भी पेज इंडेक्स करना है आपको यूआरएल इंस्पेक्शन पे आना है और यहाँ पर अपना यूआरएल डाल के इंडेक्स की रिक्वेस्ट आपको डाल देनी है। सो ये काम आपको जरूर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। आपको इसके बिना आपका जो वेबसाइट है, आपका जो ब्लॉग है वो गूगल पर रैंक नहीं करेगा। एक चीज आपको और करनी है, साइट मैप का ये वाला ऑप्शन मिलेगा, आपको साइट मैप पर जाना है। अब यहाँ से आप देख सकते हैं ये आपको अपनी वेबसाइट मिल जाएगी एंड आपको यहाँ पर आगे एंटर साइट मैप यूआरएल। अब जैसे कि मेरी जो वेबसाइट है यहाँ पर आप देख सकते हैं सक्सेसफुली मैंने यहाँ से साइट मैप इंडेक्स किया हुआ है। मैंने अपनी वेबसाइट के आगे ये था, फिर इसके बाद W P site map dot X M L ये आपको लिखकर यहाँ पर एंटर करके सबमिट करना होगा, जिसके बाद यहाँ से इस तरीके से सबमिट हो जाएगा। आप कैसे होगा मैं आपको दिखाता हूँ लाइव। ये मैंने अपना लिंक डाल दिया। लिंक डालने के बाद आपको W P dot W P slash site site map dot X M L इस तरीके से मैंने ये लिखा। अब इसको मैं एंटर कर देता हूँ। अब यहाँ से आप देख सकते हैं ये वाला मेरा X M L site map complete यहाँ से सबमिट ऑलरेडी है और ये पेजेस आपको नजर आ जाएंगे। मेरा साइट मैप यहाँ पर सबमिटेड है। इन पेजेस को आप जाकर ओपन करके चेक भी कर सकते हैं। यहाँ से मैं आपको ओपन करके एक बार इनको चेक करवा देता हूँ इन पेजेस को, और आप देख सकते हैं इसके अंदर ये सारे पेजेस आपको मिल जाएंगे। सो ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये आपको जरूर करना है। कैटेगरीज भी नजर आ जाएगी, यहाँ पे आपको आपकी पूरी वेबसाइट का डेटा नजर आ जाएगा। जो भी गूगल ने रीड आउट किया हुआ है वो सारा डेटा आपको यहाँ पे नजर आएगा, जैसे कि आपको यहाँ पे नजर ऑलरेडी आ रहा होगा। तो आपको अपना साइट मैप सबमिट जरूर करना है और साइट मैप सबमिट करके आपको यूआरएल को इंडेक्स जरूर करवाना है। तो ये सिंपल पांच स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं एंड 25 डेज के अंदर आप Adsense का अप्रूवल ले सकते हैं अपनी वेबसाइट पे एंड उसके थ्रू आप Adsense के थ्रू ऑनलाइन अर्निंग आज से ही करना स्टार्ट कर सकते हैं। I hope आपको ये मेरे पांच स्टेप्स बहुत यूनिक एंड इंफॉर्मेटिव लगे होंगे। अगर आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है तो आप इस वीडियो को एक लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर लेना। अगर आपको Adsense पर अप्रूवल चाहिए उससे रिलेटेड मैंने काफी सारी वीडियोस बनाई हैं, यहाँ पर आकर आप देख सकते हैं। एडेक्स एंड Adsense से रिलेटेड मेरी यहाँ पर आपको वीडियोस मिलेगी। आप इन वीडियोस को देखकर अपनी वेबसाइट पर Adsense का अप्रूवल ले पाएंगे और आज से ही ऑनलाइन अर्निंग कर पाएंगे। अपनी वेबसाइट पर Traffic लेकर आना है तो ये वाली प्लेलिस्ट अवेलेबल है। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को जरूर दबा देना। कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी मेरे किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, किसी भी वीडियो से रिलेटेड है तो आप यहाँ पे आ जाना। इस पर क्लिक करके आपको टेलीग्राम, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम मिल जाएगा। यहाँ पे आके आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स आप मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Thank you.